नवस्कार दोस्तो डी फाइब चैनल हिंदी देख रहे सभी दर्शकों का मैं ध्रमेंदर संदु स्वाक्त करता हूँ देवों के देव महादेव समुचे विश्व में शिवलिंग रूप में विराजमान है को शिवलिंग अपने प्राचीन इतिहास के कार्ण परसिद हैं तो को शिवलिंगों के साथ जुड़े चम्तकार हमें आज भी अचमभीत करते हैं क्या आपने सुना या देखा है कि शिवलिंग का हर साल अकार बढ़ता है यदि नहीं तो आज आज आपको भारत के पांच ऐसे चम्तकारिक शिवलिंगों के बारे में बताते हैं जिनका आकार हर साल बढ़ रहा है तिल के आकार से हर साल बढ़ता तिल भांडेशवर शिवलिंग भगवान शिव की नगरी कही जाने वाली काशी में सत्यूग में प्रकट हुआ स्वैंभू शिवलिंग बाबा तेल भांडेश्वर में प्रानपर्तिष्टित है कल्यूग से पहले यह शिवलिंग हर दिन तिल के अकार से बढ़ता था लेकिन कल्यूग के आगमन पर लोगों को यह चंतास ताने लगी कि यदि इसी अकार में हर दिन शिवलिंग बढ़ता रहा तो पूरी दुनिया इस शिवलिंग में समा जाएगी तब लोगों ने भगवान शिव के अराधना की तब भगवान शिव ने प्रगट होकर साल में केवल संक्रांती पर ही इसके बढ़ने का वरदान दिया कहते हैं कि उस समय से हर साल मकर संक्रांती पर शिवलिंग का तिल के वराबर अकार बढ़ता है पौडीवाला शिव मंदर में जउ के दाने के समान बढ़ता है शिवलिंग हिमाचल परदेश में नाहन से लगवग आठ किलोमेटर की दूरी पर स्थित पौडीवाला शिव मंदर का संबन्ध लंकापती रावन से माना जाता है माना जाता है कि इस शिवलिंग की स्थापना लंकापती रावन ने की थी इस मंदिर को स्वर्ग की दूसरी पौडी के नाम से भी जाना जाता है ऐसी मानता है कि हर वर्ष महा शिवरात्री पर यह शिवलिंग एक जौं के दाने के बराबर बढ़ जाता है ऐसी मानता भी है कि शिवलिंग में साक्षात भगवान शिव का वास है मतंगेश्वर शिवलिंग में होती है हर साल वरिधी मध्य परदेश के खजराओं का मतंगेश्वर शिवलिंग बहत प्राचीन है कहा जाता है कि भगवान शरी राम ने भी इस मंदिर में पूजा की थी मौजूदा समय में शिवलिंग का आकार 18 फीट है इस मंदिर में प्राण परतिष्टी शिवलिंग हर साल तिल के आकार में बढ़ रहा है एक चावल के दाने के समान बढ़ रहा मुर्देश्वर महादेव शिवलिंग गुजरात के गोध्रा में स्थित मुर्देश्वर महादेव मंदिर का शिवलिंग हर साल चावल के दाने के आकार के अंसार बढ़ रहा है इस शिवलिंग के बारे में कहा जाता है कि जिस दिन इस शिवलिंग का अकार साड़े आठ फुटका हो जाएगा उस दिन यह मंदिर की शत को शूलेगा और उसी दिन महा प्रले आ जाएगी शिवलिंग के मंदर की शत शूने में अभी लाखों वर्ष लग सकते हैं क्योंकि शिवलिंग का अकार एक वर्ष में केवल एक चावल के दाने के बराबर ही बढ़ता है मृदेश्वर शिवलिंग की शेटा है कि इसमें अपने आप ही जल की धारा निकलती रहती है जो शिवलिंग का अभिशेक करती है यह जल धारा हर मौसम में एक समान बहती रहती है हर साल 6-8 इंच बढ़ता है शिवलिंग शतिजगर के गरियाबन जिले में एक प्राकरितिक शिवलिंग है जिसे भोतेश्वर महादेव कहा जाता है इसे भखरा महादेव के नाम से भी पुकारा जाता है कहा जाता है कि हर साल ये शिवलिंग 6-8 इंच तक बढ़ रहा है यहाँ पर भक्तों की हर मनो कामना जिरूर पूर्ण होती है इतना ही नहीं मनो कामना पूरी होने पर भगवान के दरबार में आकरा भार भी प्रकट करते हैं तो दोस्तों ऐती उना दभूत शिवलिंगों से जुड़ी जानकारी जिनका आकार द्रंतर बढ़ रहा है ऐसी जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे जुड़े रही है डी फाइब चैनल हिंदी के साथ